नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं हूं Anshu Kumar Singh और आप देख रहे हैं Anshu Creative. दोस्तों आज हम बात करने के लिए आए हैं फ्लोरिंग के बारे में। फ्लोरिंग में जो होता है, हम जब भी अपना घर बनाते हैं तो बहुत बड़ा कंफ्यूजन होता है कि हम क्या करवाएं। अगर आपके पास अच्छे खासे पैसे सब कुछ है तो आप अच्छा खासा पत्थर लगाना चाहते हो। पत्थर में भी इतनी सारी वैरायटीज आ गई है, मार्बल, ग्रेनाइट और ऐसे बहुत सारे स्टोन्स हैं जो कि लगवाओगे तो बहुत खूबसूरत लग फ्लोरिंग का लुक आता है दोस्तों, और घर का भी लुक उतना ही शानदार आता है। अब ऐसे में दोस्तों टाइल भी आ गए आजकल है, टाइल में भी इतनी तरह की टाइलें आ गई हैं कि लोग लगाते हैं तो वहाँ पे हमेशा कंफ्यूजन बनी रहती है कि कौन सी टाइप तरह की हम टाइलें कहाँ लगवाएं। खासकर आज की वीडियो हम बात करने के लिए आए हैं Matt Finish और Glossy finish tile के बारे में। टाइल में भी इतनी सारी वैरायटीज हैं, ceramic tiles और बहुत सारी tiles की वैरायटीज हैं। अगर आप दुकान में लेने जाओगे तो कंफ्यूज हो जाओगे कि आपको कौन सी tiles लगानी है। लेकिन यहाँ मैं सो सिंपल सिर्फ इतना आज के वीडियो में बात करना चाहेंगे कि आपको Glossy finish मतलब चमकदार फिनिश की टाइल और जो खुरदरी फिनिश की टाइल है, उन दोनों में से आपको कौन सी टाइल कहाँ यूज करनी चाहिए, प्लस इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या है, वो सब कुछ हम आज की वीडियो में बात करेंगे। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप फ्लोरिंग लगवाने वाले हो, अपना फ्लोरिंग के बारे में सोच रहे हो कि मुझे फ्लोरिंग चेंज करवाना है या फिर आपको नया मकान बनाया है आपने फ्लोरिंग करवाना है, तो क्योंकि दोस्तों फ्लोरिंग का जो काम है लगभग दोस्तों लोग बार बार नहीं करवाते हैं, जल्दी एक बार में अच्छा काम करवाते हैं, अच्छी टाइलें लगवाने की कोशिश करते हैं या फिर अच्छी पत्थर लगवाने की कोशिश करते हैं, जो कि आपका एक बार लग जाता है तो पाँच से दस साल के लिए वो वहीं पे फिक्स हो जाता है। नॉर्मल लोग इतना टाइम तक, इतने टाइम से पहले फ्लोरिंग चेंज नहीं करते हैं। तो इसलिए दोस्तों आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है। वीडियो को देखें, अच्छी लगे तो लाइक करें, अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक करें, वीडियो को पूरा जरूर देखें दोस्तों, ये रिक्वेस्ट है। और दोस्तों नए हमारे चैनल पर हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, ये लाल कलर बटन है ना उसको दबा के सब्सक्राइब कर दो फटाफट से, प्लीज यार सब्सक्राइब जल्दी जल्दी करो। आपको सब्सक्राइब करने का एक रुपया भी कोई कॉस्ट नहीं लगता, सिर्फ लाल बटन है उसको दबा के ब्लैक करना है, सब्सक्राइब करना है और घंटी का आइकन आएगा उसको दबा के आपको ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना है। क्योंकि दोस्तों उसको ऑन करने का बेनिफिट क्या है, इस तरह की जो भी वीडियो मैं बनाऊंगा और अपलोड करूंगा उनको उन सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप तुरंत हमारे वीडियोस देख पाएंगे। हम ऐसे ही घर बनाने जुड़े हुए वीडियोस लाते रहते हैं। अब मैं सीधा वीडियो पे आता हूं दोस्तों। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Glossy finish tile के बारे में। Glossy finish tile होती क्या है? Glossy finish tile दोस्तों वो होती है बिल्कुल चमकदार टाइलें, जहां जैसे कि आप ये टाइल देख रहे हैं, ये Glossy finish tile है। इसके ऊपर जैसे देख सकते हैं कि लाइट का रोशनी पड़ रही है तो रिफ्लेक्शन दिखाई दे रहा है आपको। तो Glossy finish टाइलें कुछ इसी प्रकार की होती हैं जिसमें कि आपको लाइट का, अगर उसके ऊपर लाइट पड़ेगी तो उस पर रिफ्लेक्शन दिखाई देगा। अगर आप उसको सामने खड़े हो जाओगे टाइल के तो आपको खुद, आपको खुद का रिफ्लेक्शन भी उस टाइल में दिखाई देगा। अगर Glossy finish टाइलें आपके फर्श पे लगी होती हैं तो आपको सीलिंग का रिफ्लेक्शन दिखाई पड़ता है। तो दोस्तों ऐसी टाइलों को Glossy finish टाइलें कहते हैं, उनको चमकदार टाइलें। सीधी बात कहूँ और सीधे शब्दों में कहूँ तो मैं कहूँ उनको चमकदार टाइलें कही, कही जाएगी। और चमकदार टाइलें होने के कारण, होने के कारण इसके बेनिफिट्स क्या हैं, अब वो धीरे धीरे हम बात कर लेते हैं। किसी रूम में अगर आप चमकदार टाइल होने के कारण की बेनिफिट्स ये हो जाते हैं दोस्तों कि अगर आप किसी रूम में इनको यूज करते हैं तो वो लुक उस रूम का अलग ही आ जाता है दोस्तों। मतलब देखने में आपको अगर आप रूम छोटा भी है तो अगर Glossy finish टाइलें हैं उस पर रोशनी पड़ता है, उसके बाद दिखने में आपको रूम ऑटोमेटिकली बहुत बड़ा लगेगा, क्योंकि उस रिफ्लेक्शन के कारण आंखों में जब लाइटें पड़ती है तो लगता है कि रूम काफ़ी आपको बड़ा है और, और आपको एक रिच लुक, एक अच्छी लुक देगा आपको Glossy finish टाइल। और आजकल इतने तरह की फिनिशिंग दोस्तों दोस्तों इसमें आ चुकी है टाइल में कि आपको देखेंगे इसमें तो आपको स्टोन की, मार्बल की, ग्रेनाइट की सारी फिनिशिंग मिल जाएगी आपको टाइल में। तो इसलिए दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जब आप लगाते हो Glossy finish की टाइल तो ऑटोमेटिकली आपको रिफ्लेक्शन उसका, आपका सीलिंग का रिफ्लेक्शन पड़ेगा, आपके आपको हर चीज़ का रिफ्लेक्शन उसमें मिलेगा और एक अलग ही रिच लुक देगा आपको देखने में। और एक मज़ा ही आ जाता है देखने में जब आपको उसमें अगर आप कहीं से बाहर से लाइटें आती हैं और अलग ही जब उसमें ब्राइट जब सब कुछ दिखाई देता है तो लगता है कि आपका रूम जो है, आपको अगर छोटा रूम भी है तो लगेगा आपको देखने में हल्का हल्का सा बड़ा। ये ऑटोमेटिकली होता है। एक Glossy finish का ये बहुत अच्छा, बहुत बड़ा बेनिफिट है। और दोस्तों इससे कई सारे बेनिफिट, मिरर लुक के कारण तो इसको सबसे ज़्यादा लोग पसंद करते हैं, क्योंकि दोस्तों इसको एक बार सफाई कर दो एक अलग ही आपको चमकदार फिनिशिंग आएगी। जैसे लगेगा कि आपको कुछ रिफ्लेक्ट पड़ रहा है, कुछ कोई रोशनी पड़ रही है तो इसमें टकरा करके और आपको हल्का सा एक टिंट फीलिंग आएगी और लगेगा कि अरे यार क्या मजा आ रहा है देखने में। रूम में आपको आपको कोई अगर छोटा रूम है जहाँ पे आपको कम लाइट आती है, अगर वहाँ आपने Glossy finish टाइल को यूज़ किया है तो आप में अगर वहाँ थोड़ी लाइट भी दे दोगे तो देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा, रूम काफ़ी आपका स्टैंडर्ड और काफ़ी मज़ेदार लुक देगा आपको। दोस्तों Glossy finish होने के कारण इसमें कई सारे बेनिफिट भी हो जाते हैं। और अब इसमें क्या होता है कि आपको आ, चमकता है, इसको सब, जैसे चमकता है तो आपको जबकि ये क्लीन से चमकने वाला है तो इसको आपको सफाई करने में उतना ही आसान है। अगर आप Glossy finish पे कुछ हल्का सा आपको धूल मिट्टी कुछ गिरता है तो उसको सफाई करना उतना ही आसान है। लेकिन अगर आप इसमें अगर इसमें तो उसी का डिसएडवांटेज भी आ जाता है कि Glossy finish होने के कारण अगर आपने फ्लोर यूज़ किया है, अपने फर्श में यूज़ किया है, तो यहाँ पे आपको थोड़ा पानी गिर जाता है या हल्का सा तेल गिर जाता है तो यहाँ फिसलने का उतना ही ज़्यादा डर रहता है, क्योंकि Glossy finish होने के कारण आपको जल्दी वहाँ पर थोड़ा बहुत पानी गिरा हो दिखाई नहीं देगा। ये अक्सर देखा गया, ये होता भी है कि हल्का फुल्का पानी आपको दिखाई नहीं देगा, अगर तेल हल्का फुल्का गिरा है तो आपको दिखाई नहीं देगा और आप फिसल सकते हैं इसमें बहुत आराम से, बड़ी जल्दी। और इस कारण से आपको फिसलने के कारण क्या हो सकता है समझ सकते हैं आप, अच्छी खासी चोट, अच्छा खासा सब कुछ लग सकता है। तो आप अगर Glossy finish यूज़ करते हैं अपने फ्लोरिंग में तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आपको सफाई का बिल्कुल ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि Glossy finish होने के कारण हल्की सी भी धूल जमती है तो दोस्तों वो अलग से दिखाई पड़ती है और आपको बार बार सफाई करना पड़ता है इसमें। और ये नहीं करेंगे तो आपको देखने में कुछ टाइम के बाद ही भद्दा देखने में लगेगा, गंदा देखने में लगेगा। अब जैसे कि बताया ये Glossy finish के एडवांटेज डिसएडवांटेज में आ जाता है। इसका Glossy finish का दोस्तों सबसे बड़ा डिसएडवांटेज यही है कि इसमें आपको फिसलन का डर सबसे ज़्यादा बना रहता है। अगर इसमें थोड़ा सा भी आप कुछ ने आपने ध्यान नहीं दिया तो आप बहुत जल्दी इसमें फिसल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं Matt finish टाइल के बारे में। Matt finish टाइल दोस्तों ये बड़ा ही अच्छी आजकल टाइलें निकली हैं, इसको यूज़ बहुत ज़्यादा लोग कर रहे हैं कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा करना भी चाहिए इसको, खासकर उन जगहों पे जहाँ पर खासकर पानी का यूज़ होता है। ये सबसे बड़ा एडवांटेज है दोस्तों Matt finish टाइलों का कि अगर आप ऐसी जगहों पे यूज़ करते हैं जहाँ पे आप पानी का यूज़ ज़्यादा करते हैं तो वहाँ पे आपको Matt finish टाइलें आपको बहुत शानदार लुक भी देगी, प्लस आपको फिसलन भी नहीं होगी।
क्योंकि दोस्तों Matt finish टाइलों हल्की सी खुरदरी होती है दे, देखने में, और इसमें आपको आजकल इतनी तरह की आप डिजाइन आ चुके हैं। Matt Finish का दोस्तों Matt Finish टाइल का मतलब ही है कि हल्का सा खुरदरी, दिखने में थोड़ा उतना उतनी ब्राइट नहीं होंगी, उतनी चमकदार नहीं होंगी जितनी आपको Glossy finish टाइल होंगी। लेकिन Matt Finish टाइल में लुक में कोई कमी नहीं आएंगी, आएंगी ड्यूरेबल उतना ही ज़्यादा होगी आपको Matt Finish टाइल। दोस्तों काफ़ी बार दाम के मामले में देखते हैं तो यहाँ पे आपको Glossy finish टाइल जो है इनके दाम आपको ज़्यादा मिलेंगे अकॉर्डिंग टू Matt Finish. बाकी आपका डिपेंड भी करता है कि आप किस तरह की टाइलें ले रहे हैं, कहाँ पे ले रहे हैं ले रहे हैं, ये बहुत कुछ डिपेंड करता है कॉस्ट पे। लेकिन मैक्सिमम जगह पे आपको Matt Finish टाइलों के, के कॉस्ट जो है वो कम पड़ेंगे Glossy Finish के मुकाबले। तो इसलिए दोस्तों आपको Matt Finish टाइल है आपको कहाँ कहाँ यूज करनी चाहिए इस बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको बात कर लेता हूँ Matt Finish टाइलों की खूबियों के बारे में। दोस्तों इसमें पहली बात तो है कि जब इसमें हल्का फुल्का धूल गिरता है तो इसमें आपको दिखाई नहीं देगा, क्योंकि दोस्तों ये Matt Finish है और Matt Finish होने के कारण आपको जल्दी दिखाई नहीं देगा। Glossy Finish में क्या होता है, चमकदार उसका सरफेस होता है, उस पर हल्के से भी आपको धूल गिरेगी तो दिखाई देता है। इसका इसका सरफेस चमकदार नहीं है, इस कारण से इसमें हल्की फुल्की धूल होती भी है तो पता नहीं चलता है। ये सबसे बड़ा इसमें एडवांटेज है, इसको बार बार सफाई करने की जरूरत नहीं पड़ती है। बात आ जाती है कि ये थोड़ा सा देखने में नेचुरल लगता है। आजकल इतनी ज़्यादा फिनिशिंग की आ चुकी हैं यहाँ पे, wooden finishing, wooden finishing, stone finishing, तो इतने ज़्यादा ज़्यादा फिनिशिंग की टाइलें आ चुकी है कि इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करने और काफ़ी देखने में नेचुरल लगता है ये आपको matte finish according to glossy finish. Glossy finish में उतना नेचुरल नहीं लगता ये सब चीज़ देखने में। अब दोस्तों जैसे कि Matt Finish है, थोड़ी खुरदरी होगी तो इसमें इसकी ग्रिप काफ़ी अच्छी बनती है दोस्तों। अगर आपका पानी वानी थोड़ा बहुत गिर जाता है तो उसमें फिसलने का डर उतना ही कम हो जाता है, और ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि जैसे मैंने बताया कि फिसल के गिरने का डर टाइलों पर बहुत ज़्यादा होता है, मगर Matt Finish में इतना ही ये कम हो जाता है गिरने का डर, क्योंकि दोस्तों इसमें ग्रिप जो है आपके पाँव की बहुत अच्छी बनती है। हाँ, वहीं पर अगर आपका तेल गिरता है वो तो, तो वो तो आपको किसी भी फ्लोरिंग पर आपको गिरा सकता है। तो इसलिए दोस्तों ये Matt Finish टाइल जो है बहुत बढ़िया टाइल होती है इस मामले में। दोस्तों डार्क रूम में हम इन टाइलों को यूज़ नहीं कर सकते हैं, अगर यूज़ करेंगे तो रूम और ज़्यादा खराब लगेगा देखने में, और ज़्यादा छोटा लगेगा देखने में। अगर डार्क रूम में यूज़ करते ही हैं तो वहाँ पे आपको थोड़ी सी चमकदार टाइलें लेनी पड़ेंगी, ऐसी टाइल लेनी पड़ेंगी थोड़ी ब्राइट टाइलें हो अगर आपको Matt Finish टाइलें यूज़ करना ही है। और ऐसे में आपको थोड़ी सी ब्राइट टाइल लेनी पड़ेगी और प्लस उस रूम का आपको कलर के आपके ऊपर काफी ध्यान देना पड़ेगा, जो भी आप उसमें पेंट करवा रहे हैं, कलर करवा रहे हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कि आपको कौन से जगह पे कौन सी टाइलें यूज करनी चाहिए। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे बात आती है किचन की। किचन में और बाथरूम में दोस्तों कोशिश कीजिए कि आपको फ्लोरिंग में, आपको खासकर फ्लोरिंग में, वॉल की बात नहीं कर रहे हैं हम यहाँ पे, फ्लोरिंग में आपको यूज करना है मैट टाइलें, Matt Finish टाइलें यूज कीजिए वहाँ पे सबसे, क्योंकि दोस्तों बाथरूम में अक्सर पानी रहता है, फिसलने का डर रहता है, इसलिए वहाँ पे Matt Finish टाइल यूज करेंगे तो वहाँ फिनिश फिसलने का डर उतना ही कम हो जाएगा। और या वैसे ही यहाँ पे किचन में भी आप Matt Finish टाइलें यूज कर सकते हैं। दोस्तों किचन में भी आपका बहुत सारे गंदगी, डस्ट गिरने का डर रहता है और वहाँ पर गिरता है तो अगर Matt Finish टाइल पे गिरता है तो तुरंत तुरंत आपको साफ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये इस कारण से आप वहाँ पे फ्लोरिंग में Matt Finish टाइलें यूज कीजिए। और दोस्तों बाथरूम में एंटी स्किड टाइलें आती हैं, आजकल बहुत अच्छी अच्छी टाइलें आती हैं, वो यूज टाइलें यूज कीजिए। ये भी थोड़ी Matt Finish में भी आती है, Glossy Finish में भी आती है, लेकिन खासकर Matt Finish में ज़्यादा आती है। तो इसलिए दोस्तों एंटी स्किड टाइलों का ही बाथरूम में यूज करें। अब बात आ जाती है आपके हॉल की।
जब भी आप अपने हॉल में टाइल यूज़ करते हैं तो वहाँ पे आप कोशिश कीजिए Glossy finish. दोस्तों Glossy finish लगाने का काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज है हॉल में। हॉल में आपको बहुत ज़्यादा साफ सफाई का ध्यान तो रखना ही पड़ता है। ऐसे में आपको एक अच्छा लुक चाहिए आपको हॉल में, मतलब कि अगर अगर बाहर से मेहमान आ रहा है और और आपके हॉल में बैठ रहा है तो देखते ही बोले कि वाह क्या बात है, आपका घर कुछ शानदार ही लुक दे रहा है। तो ऐसे में आपको जो Glossy finish टाइल है वो एक एक अलग ही रिच फील, एक रिच लुक देगा, क्योंकि उसमें रिफ्लेक्शन उसमें इतने अच्छे आते हैं। अगर आप साफ सफाई आपकी अच्छी है टाइलों की तो दोस्तों आपको सीलिंग जो आपकी फॉल सीलिंग बनी है, आपने अगर फॉल सीलिंग में काम करवाया हुआ अच्छा, छत का काम करवाया अच्छा, तो उसका सबका रिफ्लेक्शन आपको दिखाई देगा उसमें, आपके जो फर्नीचर्स का रिफ्लेक्शन दिखाई देगा उसमें, एक अलग ही रिच लुक देता है आपको Glossy finish. तो ऐसे में आप Glossy finish टाइल को अपने हॉल में यूज कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं आपका बेडरूम की और किसी भी रूम की, आप रूम में यूज टाइल कौन सी टाइल करें। दोस्तों यहाँ पे प्रॉपरली आपके दिमाग के ऊपर आता है, आपके चाहत के ऊपर आता है। बेडरूम में दोस्तों लोग अपनी पसंद से टाइलें यूज करना चाहते हैं, वहाँ आप Glossy finish यूज करवा सकते हैं, Matt finish यूज कर, Matt finish भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों Glossy finish में भी बहुत तरह की टाइलें आती हैं और Matt finish में भी बहुत तरह की टाइलें आती हैं। Glossy finish में आप टाइलें दोस्तों उन टाइलों को ले सकते हैं कि जो कि आपको देखने में अच्छा लगे। देखने के दोस्तों अगर Glossy finish लगाते हैं तो आपको सबसे अच्छी बात है देखने में तो अच्छा लगेगा ही लगेगा, एक रिच लुक देगा ही लेगा। लेकिन अगर आप Matt finish टाइलें भी यहाँ यूज करते हैं तो वो भी इतनी तरह की आपको शेड्स में आई गई हैं। खासकर लोग वुडन तरह वुडन शेड्स बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और आजकल ऐसी टाइलें भी आप लगा रहे हैं। तो, तो इसलिए दोस्तों आप ये टाइलें भी यूज़ कर सकते हैं। अब आपके ऊपर फुल पूरी तरह से डिपेंड करता है कि आपके कौन सी तरह की टाइलें आप लगवाना चाहते हैं, लगवाएंगे। तो ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आप अपने फ्लोरिंग में किस तरह की टाइलें लगवा रहे हैं और किस तरह की टाइलें आपको लगवाना पसंद है। आप घर में फ्लोरिंग में टाइल लगवा रहे हैं या पत्थर लगा रहे हैं, ये भी आप कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएं। और प्लस दोस्तों ये बताएं कि आप कहाँ से हैं। दोस्तों नए हैं तो फिर से मैं हाथ रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, नीचे लाल बटन फटाफट जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना जरूर ना भूलें। हो सकता है वीडियो में कुछ कमी हो तो उसके बारे में मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना जरूर बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों मैं आने वा, आने वाली हर एक वीडियो में अपनी वीडियो में सुधार करता जाऊंगा, आप सभी के लिए एक अच्छी वीडियोस लाता रहूंगा। इसलिए दोस्तों कमेंट कीजिए, बताइए मेरी गलतियां क्या हैं वीडियोस में, मैं सुधार करके और अच्छी वीडियोस आप तक लाता रहूंगा। जय हिंद, जय भारत। जल्दी मिलते हैं अगली और नॉलेजफुल वीडियो।